आज की इस वीडियो से आप सीखेंगे कि कोराड ड्रापर शॉटकट की से सब्सक्राइब बटन कैसे बनाएं तो दोस्तों मैं हूँ गुफरान टाइपिस्ट आप देख रहे हैं स्किल नॉलेज वीडियो को सुरू करने से पहले अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके बिलाइकन को जरूर प्रेस कर लेना तो बिना वीड की चलिया आपको स्क्रीन पर ले चलते हैं देखिया दोस्तों यहाँ पर हमने कोराड ड्रा ओपन करके रखा है अब यहाँ पर आपको बहुत ध्यान से सुनना समझना और देखना है देखिये अभी हमारा करसर इस तरह का है अब हम F6 को प्रेस कर देते हैं जैसा ही F6 को प्रेस करते हैं तो करसर को देखिये अब इस पर रिस्ट рेंगुलर टूल आ चुका है आप इधर देखिए इस तरह से आपको एक छोटा सा बॉक्स बना लेना है जैसा कि आप देख रहे हैं इतना करने के बाद आपको F10 प्रेस करना है F10 को प्रेस करने के बाद अपने करसर और इस बाक्स को देखिए कुछ इस तरह का हो चुका है इसके बाद आपको माउस से ऐसे करना है तो दोस्तों इतना करने के बाद CTRL PLUS SPACE यानि की CTRL के साथ SPACE को प्रेस कर देना है इसके बाद आपको इस बाक्स की दो कापी और बनाना है तो इसके लिए आपको पहले एक बार PLUS को प्रेस करना है एक बार PLUS को प्रेस करने के बाद कुछ इस तरह से करना है देखिए यानि कि इन दोनों बाक्स को अपने कोर्डिंग बराबर कर लेना है जैसा कि आप देख रहे हैं इसके बाद इस अंदर वाले बाक्स पर किलिक करना है और फिर नुमेरिक प्लस को प्रेस करना है इसके बाद फिर इसको अपने कोर्डिंग तो भाईया इतना करने के बाद आपको अपने अंदर वाले बॉक्स पर किलिक करना है इसके बाद राइट साइड से आपको रेड कलर को फिल करना है जैसा कि आप देख रहे हैं इसके बाद ये जो बीच वाली लाइन है इस पर किलिक करना है इसके बाद right side से आपको black color पर click कर देना है इसके बाद इन सभी box को बाहर से पूरा select कर लेना है और control plus G यानि कि control G को press करना है दोस्तों कितने भी items हो select करके जब control G press करेंगे तो यह पूरा एक group में हो जाएगा यानि कि अब ये एक item बन चुका है इसके बाद F8 को प्रेस करना है और इस पेज पर किलिक करना है अब यहाँ पर सब्सक्राइब लिखना स्टार्ट करते हैं इसके बाद कंट्रोल प्लस इस पेज का यूज करते हैं और इस सब्सक्राइब बटन को थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं यानि कि इसको इस बॉक्स के अंदर अपने कोर्डिंग सेट करना है अब इस सब्सक्राइब को हुआइट करने के लिए हम राइट साइड में इधर हुआइट कलर पर किलिक करते हैं इसके बाद F12 को प्रेस करना है अब यहाँ पर देखिए तो दोस्तों अब आप इन सभी आइटम को सिलेक्ट करिए और कंट्रोल प्रेस जी को प्रेस कर देजिए बस यह अब केवल एक आइटम हो चुका है तो दोस्तों अब आप कोरड ड्राव पर किसी तरह का भी सब्सक्राइब बटन बना सकते हैं अगर कोई कंफ्यूजन या कोई प्रावलम हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शियर और सब्क्राइब किया वगर ना जाना तो मिलते हैं अगली वीडियो में थैंक्यू